Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। तो दोस्तों आज अगेन आपके सामने one of the most beautiful and important video आपके लिए लेकर आ गया और आज बायोलॉजी का लेक्चर वीडियो हम लोग को पढ़ने है। अब जैसे कि आप जानते हैं यार इलेवेंथ स्टैंडर्ड की बायो का चैप्टर नंबर थ्री जिसका नाम है Kingdom Plantae, ये ऑलरेडी हमने शुरुआत करके रखा हुआ है और इस चैप्टर का हम लाए हैं लेक्चर नंबर फोर। और इस चैप्टर में बहुत सारे बेसिक चीजें हमने पढ़ ली है, लगातार तीन लेक्चर बन गए, आज चौथा लेक्चर है। लेकिन स्टार्ट करने से पहले एक और आपको चीज बताना चाहूंगा यार कि हमारे व्हाइट बोर्ड वाले वीडियोस हमने पूरा केमिस्ट्री, मैथ्स, बायो जितने भी चीजें हैं ना वो ऑलरेडी हमारे पहले के वीडियोस प्रेजेंट है, आप देखोगे जाके तो हमने बना के रखे थे पिछले साल तक। और इस ईयर हमने न्यू बैच जो चालू किया इलेवेंथ स्टैंडर्ड का, उसका भी बहुत अच्छे से सिलेबस चल रहा है हमारा, मैथ्स और बायोलॉजी एंड बाकी जो सब्जेक्ट है फिजिक्स वगैरह वो भी स्मूथली चल रहा है। तो आप कंटिन्यूसली मुझे कमेंट करके बता दो यार कि आप लोग का स्टडीज कैसा चल रहा है इलेवेंथ स्टैंडर्ड का, जरूर से मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ यार कि आप लोग का स्टडी कैसा चल रहा है। और साथ ही में thank you so much बोलना चाहूंगा आप सभी दोस्त लोगों को, सभी बच्चों को, सभी सब्सक्राइबर, सभी स्टूडेंट, सभी मेरे छोटे भाई बहनों को for wishing me happy birthday to me, because today is my birthday and बहुत अच्छा लगा आप सभी ने मुझे विश किया। Instagram पे मैसेजेस भरे पड़े हैं एंड मेंशंस आप लोगों ने मुझे टैग किया, मेंशन किया अपने स्टोरीज पे, मेरे फोटोज लगाए और कमेंट किया, बहुत अच्छा लगा और काफ़ी प्राउड फील होता है कि यार आप जैसे प्यारे स्टूडेंट, आप जैसे प्यारे छोटे भाई बहन मुझे इस JR Tutorials YouTube channel के थ्रू मिले हैं। तो thank you so much once again for wishing me. And आज बर्थडे है तो थोड़ा बहुत छोटा मोटा कुछ कर लेंगे यार, लेकिन बहुत ज़्यादा मैं नहीं सेलिब्रेट करता हूँ जैसे कि आप जानते हो पिछले दो साल से। तो इस साल भी अगेन आज बर्थडे है, अगेन आज वीडियोस बना रहा हूँ आपके लिए, वीडियो शूट कर रहा हूँ, ठीक है। और साथ ही में जिन्होंने मुझे Instagram पे फॉलो नहीं किया जरूर से कर लेना, वहां पे मुझे मेंशन कर सकते हो, टैग कर सकते हो, ठीक है। तो जरूर से कर लेना, लिंक वैसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है। तो चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो की। तो सबसे पहले जैसा कि आप जानते हैं हमने इस चैप्टर की शुरुआत की थी और चैप्टर में हमने देखा था Kingdom Plantae, जो चैप्टर है Kingdom Plantae में दो हिस्से होते हैं, that is एक क्रिप्टोगैम्स है, एक फैनेरोगैम्स है। क्रिप्टोगैम्स था क्या था? That is a non flowering plant, जिसमें फ्लावर्स नहीं आते, फ्लावर्स नहीं आएंगे, फ्रूट्स नहीं आएंगे, सीड्स नहीं आएंगे, तो वो होते हैं हमारे नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स यानी क्रिप्टोगैम्स। अब दूसरा कैटेगरी है फैनेरोगैम्स। तो फैनेरोगैम्स क्या होते हैं? फ्लावरिंग प्लांट जिसमें सीड्स आते हैं, फ्रूट्स आते हैं, जिसके हेल्प से वो नया प्लांट्स बना सकता है, तो ये होते हैं फैनेरोगैम्स, ठीक है। अब यहां पे जो क्रिप्टोगैम्स है इसमें भी दो हिस्से थे, that is non vascular and vascular plants. Non vascular जिसमें वैस्कुलर टिश्यू प्रेजेंट नहीं होते, that is xylem phloem present नहीं है, लेकिन वैस्कुलर प्लांट्स मतलब जिसमें जाइलम फ्लोएम यानी vascular tissue, vascular bundles present है। अब ये हमने डिस्कस कर लिया था कि जो नॉन वैस्कुलर प्लांट्स होता है इसमें दो टाइप होते हैं, थैलोफाइटा पूरा पूरा एंड ब्रायोफाइटा पूरा पूरा। ये दो चीज हमने ऑलरेडी पूरा का पूरा पढ़ के रखे हैं हम लोग ने, हमने अभी तक के तीन लेक्चर्स में पूरा कंप्लीट करा दिया है थैलोफाइटा ब्रायोफाइटा। और आज हम जाने वाले हैं वैस्कुलर प्लांट्स का पढ़ने के लिए जिसका नाम है टेरिडोफाइटा। अब टेरिडोफाइटा क्या होता है, इसका पूरा फीचर्स, कैरेक्टरिस्टिक्स, ये सभी चीज हम लोग आप आज आपको पढ़ाने वाले हैं। तो बस आपको एक काम करना है, ये वीडियो को एंड तक देख लेना, हर चीज समझ में आ जाएगा। फिर जैसे आज का लेक्चर कंप्लीट होगा और नेक्स्ट लेक्चर जब आएगा, लेक्चर नंबर फाइव जो होगा, अगला लेक्चर जो आ जाएगा, ठीक है, उसमें हम लोग जाएंगे फैनेरोगैम्स के ऊपर, जिसमें हम लोग एंजियोस्पर्म जिम्नोस्पर्म क्या होता है उसके डिटेल में एक्सप्लेनेशन करेंगे। तो बस आपको एंड तक बने रहना है, हर चीज आपको मिल जाएगी। चलिए शुरुआत करते हैं टेरिडोफाइटा की। अब टेरिडोफाइटा होता क्या है इसको समझते हैं सबसे पहले, ठीक है। अब टेरिडोफाइटा की मैं बात करूं कि ये एक ऐसे टाइप के प्लांट्स है जिसको हम लोग बोल सकते हैं first vascular and true plants. Vascular क्यों कहा गया है? जैसा मैं बार-बार आपको बोल रहा हूं कि इस प्लांट के अंदर वैस्कुलर टिश्यू यानी जाइलम फ्लोएम प्रेजेंट होते हैं। और ये ट्रू प्लांट्स क्यों कहा गया है? क्योंकि ये एक ऐसे प्लांट्स है जिसमें stem, roots and leaves proper तरीके से डिफरेंशिएटेड है। क्योंकि इसके पहले हमने थैलोफाइटा पढ़ा, ब्रायोफाइटा पढ़ा। थैलोफाइटा अलग तरीके से एल्गी वाला कैटेगरी का प्लांट्स था, तो उसको मैं प्लांट बोलूंगा क्या नहीं, क्योंकि हम, हम जब प्लांट सोचते हैं तो हमारे मन में एक स्ट्रक्चर आता है कि उसका एक स्टेम होना चाहिए, लीव्स होना चाहिए, रूट्स होना चाहिए। हमेशा हमें हमारे दिमाग में एक स्ट्रक्चर प्लांट का वैसे ही आता है, बचपन से हम ऐसे ही पढ़ते आ रहे हैं। लेकिन एल्गी प्लांट तो है एक तरीके का, लेकिन क्या है वो एक अलग कैटेगरी है। थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा भी एम्फीबियंस हमने देखा था, अलग कैटेगरी का था। लेकिन ये जो टेरिडोफाइटा कैटेगरी का जो प्लांट है, ये एक ऐसा प्लांट है जो प्रॉपर तरीके से प्लांट जैसा दिखता है। That's why it is called as the true plant. साथ ही में ये पहले टेरेस्ट्रियल सक्सेसफुल प्लांट है, यानी सिर्फ और सिर्फ जमीन पे रहने वाले प्लांट्स है। थैलोफाइटा पड़ा पूरा पानी में रहता था, marine water, fresh water. Bryophyta पानी और जमीन दोनों पे रह सकता था, लेकिन ये एक ऐसा प्लांट है, टेरिडोफाइटा कैटेगरी का प्लांट है, जो सिर्फ और सिर्फ टेरेस्ट्रियल होता है, यानी जमीन पे रहता है। साथ ही में इस प्लांट के अंदर ट्रू रूट्स प्रेजेंट है, स्टेम्स प्रेजेंट है, लीव्स प्रेजेंट है। एग्जांपल आप देख ही पा रहे हो, आपको यहाँ पे दिख रहा होगा क्लियर कट कि जैसे कि यहाँ पे आपको दिख रहा होगा that is leaves है यहाँ पे, ठीक है। फिर इसके बीच में आपको दिख रहा होगा कि, अ, प्रॉपर तरीके से यहाँ पे आप देखो एक स्टेम बीच में से गया हुआ है, ये पूरा का पूरा स्टेम है, ठीक है। नीचे आप देखो बहुत सारे रूट्स आपको दिख रहे हैं, तो ये रूट, स्टेम और लीव्स इसमें प्रेजेंट है। इसके लिए हम लोग बोल सकते हैं कि ये ट्रू कैटेगरी का प्लांट है, प्रॉपर कैटेगरी इसमें प्रेजेंट है। और ये पहले ऐसे क्रिप्टोगैम्स है, दे आर द पहले क्या ओनली वन ऐसा कैटेगरी है जिसके पास वैस्कुलर टिश्यू सिस्टम प्रेजेंट है। इसके पहले थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा जो पढ़ा था उसके अंदर वैस्कुलर नहीं थे, इसीलिए तो उसका नाम नॉन वैस्कुलर प्लांट रखा गया है, क्योंकि उसमें vascular tissue, vascular bundle, xylem, phloem present नहीं है। ये जो टेरिडोफाइटा कैटेगरी का प्लांट है इसमें, अ, हमारा जो वैस्कुलर टिश्यू सिस्टम है जाइलम फ्लोएम प्रेजेंट है। दैट्स वाई हम लोग बोल सकते हैं कि ये एक पहले क्रिप्टोगैम्स है, ठीक है ना, क्रिप्टोगैम्स कैटेगरी का ही है ना ये, ठीक है। और साथ ही में ये जो टेरिडोफाइटा कैटेगरी का जो प्लांट है ना, ये जो पैलियोजोइक एज जो बीत चुका है ना, लेट पैलियोजोइक एज, पता ना आपको बहुत सारी एज थी, हमने डिस्कवर भी किया था और हमने टेंथ स्टैंडर्ड में पैलियोन्टोलॉजिकल एविडेंस पढ़ा था तो उसमें बताया था, ठीक है। तो पैलियोजोइक जो एज था ना उसमें खासकर ये जो, अ, टाइप के जो प्लांट्स होते हैं, टेरिडोफाइटा कैटेगरी के जो प्लांट्स होते हैं ना, ये सबसे ज्यादा पाए जाते थे, ठीक है ना। और इसीलिए ये जो पैलियोजोइक एरा था ना, it is regarded as the age of pteridophytes. मतलब जैसे एज ऑफ अल्ट्रॉन आपने देखा होगा, एक मूवी थी, ठीक है ना, अल्ट्रॉन का एज, वैसे एज ऑफ डायनासोर्स था पैलियोजोइक एज, तो उसमें जो प्लांट्स होते थे टेरिडोफाइटा ज्यादातर पाए जाते थे, ठीक है। साथ ही में लगभग यहाँ पे जो टेरिडोफाइटा कैटेगरी का जो प्लांट है इसमें 400 टाइप के जेनरा कैटेगरी है, मतलब जो प्लांट्स होते हैं उसके कैटेगरीज होते हैं जीनस के हिसाब से। तो जीनस के हिसाब से 400 कैटेगरी है एंड उसके स्पीसीज के हिसाब से लगभग 11000 टाइप से भी ज्यादा प्लांट्स है टेरिडोफाइटा के, 11000 स्पीसीज, सोचो बहुत होते हैं, इतने स्पीसीज इसके अंदर प्रेजेंट है। और लगभग प्लांट्स की अगर मैं बात करूं, प्लांट्स है फेदर पिन्नेट, क्या होते हैं प्लांट्स का जो होता है ना, इसमें जो टेरिडोफाइटा कैटेगरी जो प्लांट्स है ना, इनका जो आप लीव्स अगर देखो, लीव्स मैं आपको देखो ध्यान से बता रहा हूं, आपको ये चीज समझ लो, ये जो लीव्स अगर आप देखोगे ध्यान से, इनकी जो लीव्स है ना, इस प्रकार की लीव्स है, इनके जो लीव्स है ये क्या है, फेदर जैसे, जैसे पंख होती है ना चिड़िया की, ठीक है ना, वैसे फेदर जैसे इनकी लीव्स है दोनों साइड से। इसको एक और नाम से जाना जाता है जिसको हम लोग बोलते हैं पिन्नेट। क्या कहते हैं? पिन्नेट कहते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे जितने भी टेरिडोफाइटा कैटेगरी के जो प्लांट्स होते हैं उनके जो लीव्स अगर आप देखोगे तो पिन्नेट कैटेगरी क्या होता है, यानी फेदर जैसे दिखने वाले प्लांट्स होते हैं। साथ ही में कुछ पत्तियां, कुछ लीव्स जो प्लांट्स की होती है वो छोटी होती है, जिसको माइक्रोफिल्स के नाम से जाना जाता है। माइक्रोफिल मतलब छोटे छोटे लीव्स। एग्जाम्पल क्या है? सेलाजिनेला, याद रखोगे, small plant, sorry small leaves वाले plant, microphylls, that is Selaginella, that is example. And साथ ही में जो लार्ज लीव्स होते हैं, बड़े बड़े पत्तियां होती हैं, जिसको हम लोग क्या बोलेंगे, मैक्रोफिल्स बोलेंगे। इसका एग्जांपल याद रखना नेफ्रोलिफिस या फिर फर्न। ये आपको डायग्राम यहाँ पे दिया हुआ है, तो आप एक से दो डायग्राम याद रख सकते हो या फिर एग्जांपल्स याद रख सकते हो, कोई परेशानी इसमें नहीं होगी, ठीक है। ये हो गया। अब चलते हैं नेक्स्ट कैटेगरी पे। नेक्स्ट कैटेगरी क्या है? टेरिडोफाइटा, ठीक है। अब टेरिडोफाइटा क्या है? Pteridophyta shows saprophytic and gametophytic stages in life, यानी कि जो टेरिडोफाइटा कैटेगरी के जो प्लांट्स होते हैं इसमें दोनों ही स्टेज उसके लाइफ में देखा जाता है, एक सैप्रोफाइटिक फेज यानी स्पोर फॉर्मेशन वाला और दूसरा gametophytic that is leaves formation वाला। ये दोनों ही दोनों स्टेजेस उसके लाइफ साइकिल के अंदर, लाइफ पीरियड के अंदर टेरिडोफाइटा प्लांट्स के अंदर देखने मिल जाती है। एग्जांपल याद रखना है तो फर्न याद रख सकते हो, fern is the best example, that is sporophytic and gametophytic दोनों ही स्टेज देखा जाता है फर्न के अंदर, ठीक है। बट टेरिडोफाइटा में अगर आप देखोगे तो कुछ प्लांट्स ऐसे भी होते हैं जो एक्वेटिक होते हैं। एक्वेटिक मतलब क्या? पानी में रहते हैं, एक्वेटिक प्लांट्स है। तो पानी में रहने वाले जो प्लांट्स है that is nothing but the aquatic plants. लेकिन जैसे स्टार्टिंग में मैंने आपको एक चीज बताया, क्या बताया कि मोस्ट ऑफ द जो टेरिडोफाइटा है वो तो अब तो क्या टेरेस्ट्रियल है, लेकिन मैंने क्या बोला कि जितने भी है सब टेरेस्ट्रियल है, लेकिन कुछ तो एक्सेप्शनल केस सब में होते हैं। तो एक एक्सेप्शनल केस ये है कि कुछ ऐसे प्लांट भी पाए जाते हैं जो पानी में रहते हैं, एक्वेटिक होते हैं। इसका एग्जांपल अगर आपको याद रखना है तो अजोला करके है, इसका याद रखो। वैसे और भी बहुत सारे, लेकिन एक ही याद रखो चलेगा। अजोला जो टाइप का प्लांट है टेरिडोफाइटा का, वो एक्वेटिक है। अब इसके अंदर जो टेरिडोफाइटा प्लांट्स होते हैं इसके अंदर ना हेटेरोमॉर्फिक अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन होता है। इसका मतलब क्या है, इसको समझो, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। हेटेरोमॉर्फिक अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन। अब जनरेशन बाय जनरेशन प्लांट्स आते जाते हैं, एक नेफ्रोलिफिस था, उसके बाद दूसरा नेफ्रोलिफिस आएगा, लेकिन इनका जो फिजिकल अपीयरेंस है, that is the morphological character, morphological appearance, जो बाहर का बनावट है वो अल्टरनेट साइकिल पे क्या होता है, चेंज होता है, that is heteromorphic, change होता रहता है। जैसे अभी नेफ्रोलिफिस जैसा दिख रहा है, उसके अगले इसमें थोड़ा सा अलग, मतलब जनरेशन बाय जनरेशन इसके अंदर अल्टरनेशन मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स के हिसाब से हेटेरोमॉर्फिकली देखा जाता है। अब स्टार्टिंग में मैंने बताया था कि ये प्लांट्स को ट्रू प्लांट्स कहा जाता है क्योंकि stem, roots and leaves present होते हैं। इसका मतलब इनके अंदर जो प्लांट बॉडी होता है ये डिफरेंशिएट होता है रूट, स्टेम और लीव्स के अंदर। और ये जो रूट्स प्रेजेंट होते हैं ना, स्टार्टिंग में जब रूट्स आते हैं तो वो प्राइमरी रूट्स होते हैं, एकदम छोटे छोटे प्राइमरी रूट्स होते हैं। लेकिन जैसे जैसे वो प्राइमरी रूट्स खत्म हो जाते हैं उसके बाद वो रिप्लेस कर दिया जाता है किसके द्वारा, एडवेंशियस रूट। आपने पढ़ा था बचपन में, बचपन मतलब सेवेंथ एट में पढ़ा होगा, तीन टाइप के रूट्स हम जनरली देखते हैं। एक होता है टैप रूट, दूसरा होता है फाइब्रस रूट और एक है एडवेंशियस रूट। तो एडवेंशियस रूट जो होते हैं ना वो बेसिकली किसमें होता है, टेरिडोफाइटा कैटेगरी के प्लांट्स के अंदर पाए जाते हैं। मतलब अगर आपको कोई पूछता है कि टेरिडोफाइटा का प्लांट्स के अंदर कौन से टाइप के रूट्स होते हैं, तो आप बोलोगे एडवेंशियस रूट होते हैं। मतलब पहले तो प्राइमरी होते हैं, लेकिन जैसे ही वो खत्म हो जाता है उसको रिप्लेस कौन कर देता है, एडवेंशियस रूट कर लेता है। ये आपको याद रखना है। फिर जैसा मैंने आपको बताया भी था कि टेरिडोफाइटा के अंदर वैस्कुलर टिश्यू प्रेजेंट होते हैं, इसीलिए इसको वैस्कुलर प्लांट्स भी कहा जाता है। तो वैस्कुलर टिश्यू मतलब क्या है, देखो वैस्कुलर टिश्यूज यानी कि जाइलम एंड फ्लोएम। तो जाइलम जो प्रेजेंट है उसके अंदर ना सिर्फ ट्रेकिड पाया जाता है, ठीक है, ट्रेकिड होता है, सीव ट्यूब्स होता है, सीव सेल्स होते हैं, ऐसे कई सारी चीजें होती है, वो आप पढ़ोगे आगे जाके ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में। तो जाइलम जो होता है इसके अंदर सिर्फ ट्रेकिड पाया जाता है और जो फ्लोएम होता है उसके अंदर सिर्फ सीव सेल जो है वो पाया जाता है। क्लियर है? अब इसके अंदर सेकेंडरी ग्रोथ जो होता है वो भी क्या होती है, एब्सेंट होती है। सेकेंडरी ग्रोथ भी क्या होती है इसके अंदर, एब्सेंट होती है। इसका मतलब क्या हुआ, यानी कि जो प्लांट है ना वो प्रॉपर तरीके से ग्रोथ नहीं कर पाता है सेकेंडरी तौर पे, यानी फ्रूट्स वगैरह नहीं दे पाता है, ठीक है, flowers formation and fruits formation इसके अंदर नहीं हो पाती है। और क्यों एब्सेंट है secondary growth, because of the absence of cambium. इसके अंदर कैम्बियम जो है ना वो एब्सेंट होता है, दैट्स वाई इसके वजह से सेकेंडरी ग्रोथ नहीं देखी जाती है। अब ये जो टेरिडोफाइटा है इसके भी कुछ क्लासिफिकेशन है, बस कुछ नाम है आपको याद रख लेना। Pteridophyta is classified into that is Psilopsida, Lycopsida, Sphenopsida and Pteridopsida. तो ये कुछ तीन से चार कैटेगरीज के टेरिडोफाइटा के नाम है, आप लोग को इसको याद रख लेना है, बाकी कुछ नहीं। तो ये थे हमारे किसके बारे में, टेरिडोफाइटा के बारे में पूरा का पूरा फीचर्स, उसके कैरेक्टरिस्टिक्स, उसके एग्जांपल्स। लेकिन ये जो टेरिडोफाइटा है इसका एक इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस भी है। क्या है उसका इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस? अगर मैं बात करूं, इकोनॉमिकल इंपॉर्टेंस अलग होता है। इकोनॉमिक मतलब क्या होता है, जैसे हमें उससे पैसे के वैसे काम है, मतलब उसको बेचा कुछ मिल गया तो होता है इकोनॉमिकल। तो इकोनॉमिकल भी पूछता है, लेकिन एग्जाम में इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस अगर पूछा है तो आपको क्या लिखना है, मतलब उसका हमारे इकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव के हिसाब से, नेचर पॉइंट ऑफ व्यू क्या यूज है। तो इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस की अगर मैं बात करूं, ये जो टेरिडोफाइटा कैटेगरी के जो प्लांट्स होते हैं ना, use for the medicinal purpose, medicine बनाने में मेडिसिनल पर्पस के तौर पे, डायरेक्ट आयुर्वेदा के तौर पे इसका काम होता है, यूज होता है, दैट इज मेडिसिनल पर्पस के लिए। साथ ही में सॉइल बाइंडर, सॉइल में इस्तेमाल होते हैं सॉइल बाइंडर्स के तौर पे, और साथ ही में ऑर्नामेंटल प्लांट्स है, मतलब इसका सजावट और कुछ ऑर्नामेंट्स बनाने में, फूल के माला वाला पहनते थे ना पहले जमाने में, उसी टाइप के सजावट में ऑर्नामेंटल इसका इस्तेमाल किया जाता है। क्लियर है, समझ में आ गया दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये जो टेरिडोफाइटा क्या है क्या नहीं है ये पूरा अच्छी तरीके से आपको क्लियर हो गया होगा। तो चलो आज के लिए ये वीडियो यहाँ पे इसी के साथ समाप्त होता है, और इसी के साथ मैं बोल सकता हूं कि हमारा जो पूरा का पूरा क्रिप्टोगैम्स था, जिसमें हमने थैलोफाइटा पढ़ लिया, ब्रायोफाइटा पढ़ लिया, तीसरा जो था टेरिडोफाइटा, ये भी पूरा कंप्लीट हो कर दिया। यानी कि इस चैप्टर में जो एक पार्ट था क्रिप्टोगैम्स, ये पूरा बेहतरीन तरीके से कंप्लीट हो गया। अब अगला जो पार्ट है फेनेरोगैम्स, उसमें हम लोग जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म क्या होता है, उसके अंदर क्या क्लासिफिकेशन है, मोनोकॉटिलेडॉन, डाइकोटिलेडॉन, ये सभी चीज डिस्कस करेंगे। लेकिन आप लोग को थोड़ा सा इंतजार और अगला लेक्चर आ जाएगा, बहुत बेहतरीन तरीके से अच्छे तरीके से पढ़ाई करते रहना। चलो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज हमें कमेंट करके जरूर से बता देना। वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना। और अगर फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से यार हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू में बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, ठीक है। तो जल्दी मिलेंगे गाइस हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.